दोस्तों, आप लोगों की क्वेरीज आ रही थी Flipkart pay later account को लेकर कि Flipkart pay later account Flipkart ने बंद कर दिया यानी ब्लॉक कर दिया है और मुझे बिल पेमेंट करना है तो हम कैसे बिल पेमेंट कर सकते हैं और इससे जो है क्या कुछ फ़र्क पड़ता है हमारे अकाउंट या फिर क्रेडिट स्कोर पर अगर हम बिल पेमेंट नहीं करते हैं। तो जाहिर सी बात है दोस्तों, अगर Flipkart pay later आपका एक्टिवेटेड है और वहाँ पर ही आपको पे बिल्स की ऑप्शन मिलती है और अगर उसे ही ब्लॉक कर दिया जाए तो फिर आप बिल पेमेंट कैसे कर पाएंगे। तो आज के इस वीडियो में डिटेल्स में जानेंगे कि कैसे ब्लॉक होने के बाद हम Flipkart pay later का बिल पेमेंट कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, आपका जो पे लेटर अकाउंट बंद होता है या फिर ब्लॉक होता है उसके दो तीन कारण होते हैं। पहला कारण तो ये होता है कि आप जो है या तो समय से पेमेंट नहीं कर रहे हैं या फिर डिले पेमेंट कर रहे हैं, या फिर कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर आपका क्रेडिट स्कोर ज़्यादा डाउन हो जाता है तब जाके आपका जो, जो भी होता है, ये फ्लिपकार्ट जो आपका पे लेटर अकाउंट है वो एक तरह से लोन अकाउंट है तो उसे बंद कर दिया जाता है। बाकी कई जगहों से भी आपको लोन नहीं मिलता है। तो इन केस अगर आपने डिले पेमेंट की है या फिर पेमेंट ही नहीं कर रहे हैं तो इस केस में आपका जो है फ्लिपकार्ट को लगता है कि कहीं ना कहीं इन फ्यूचर आप जो है उनका पेमेंट नहीं करने वाले हैं, तो इसलिए वो आगे की जो बिल होती है उसको यूज़ करने से आपका जो Flipkart pay later का जो भी अमाउंट आपको लिमिट दिया था उसको यूज़ करने से रोक देती है। तो इसका हम पेमेंट अब कैसे कर पाएंगे, तो देखिए इसके पेमेंट करने के लिए आपके पास दो विकल्प है। फ्लिपकार्ट को आपको कॉल करना होगा उनके टोल फ्री नंबर पे और उनके एग्जीक्यूटिव से इसके रिगार्डिंग बात करनी होगी। तो ऐसा नहीं कि वो आपके जो पे लेटर अकाउंट है उसको unblock कर देंगे, वो जो है आपको एक ईमेल प्रोवाइड कराएंगे, एक सॉरी यहाँ पर आपको एक लिंक प्रोवाइड कराएंगे जिस लिंक पे क्लिक करके आप जो है उनके बाकी पे जो भी बिल्स हैं उनको पेमेंट कर पाएंगे। और अक्सर ऐसा होता है दोस्तों कि अगर आपका अकाउंट सस्पेंड हो जाता है, पे लेटर अकाउंट ब्लॉक कर दिया जाता है, फिर भी आपको लगातार मैसेजेस फ्लिपकार्ट की तरफ से आते हैं और उसमें एक लिंक दिया जाता है जिस पर क्लिक करके आप जो है पेमेंट कर सकते हैं अपना बकाया बिल। अब ऐसा तो नहीं है कि आपने फ्लिपकार्ट का जो है पे लेटर से पैसा यूज़ कर लिया तो फ्लिपकार्ट लेना ही नहीं चाहेगी, तो वो जो है आपको रिमाइंडर देगी एक लिंक के साथ, या फिर हो सकता है आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे वो आपको जो है एक मेल भेजेंगे जिसमें एक लिंक दी जाएगी, वहाँ से आप क्लिक करके जो है आप बिल पेमेंट कर सकते हैं। और तीसरा विकल्प आपके पास ट्विटर का भी है, आप उसको ट्विटर पर ट्वीट कर सकते हैं। ट्विटर पे अपना नंबर मत डालिएगा, आप उनको ट्विटर पे कहिएगा ट्वीट करके कि आपका जो है पे लेटर अकाउंट ब्लॉक हो चुका है और आपको बिल पेमेंट करनी है, तो फिर आपको वो अपना जो भी डिटेल्स होगी वो उनको पर्सनल मैसेज में करना होगा डायरेक्टली। तो उनको मैसेज करेंगे आप ट्विटर पे ही, तो जाके आपको डिटेल्स मिलेगी और वहाँ पर ही वो आपको एक लिंक देंगे जिस लिंक को फॉलो करके आप पे लेटर का अकाउंट का जो भी आपका बकाया बिल है उसको पेमेंट कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे दोस्तों, अगर बिल पेमेंट कर देते हैं इसका ये मतलब नहीं होता है कि आपका पे लेटर अकाउंट फिर से एक्टिवेट कर दिया जाए। ये फ्लिपकार्ट के ऊपर डिपेंड करता है और फ्लिपकार्ट शायद जिन अकाउंट को बंद करती है शायद ही वो उन्होंने अभी तक किसी को फिर से स्टार्ट किया है, तो ये भी देखने वाली बात होगी। लेकिन बिल पेमेंट करने का एकमात्र उपाय है कि फ्लिपकार्ट मैनुअली आपको एक लिंक देगी और उस लिंक पे क्लिक करके जो है आप पेमेंट कर सकते हैं। बाकी और भी प्रोसेस बता सकती है जिसको फॉलो करके आप पेमेंट कर सकते हैं, लेकिन unblock जो है फ्लिपकार्ट का, फ्लिपकार्ट में कॉल करिए या फिर कुछ भी करिए, वो आपका pay later account unblock नहीं करेगी, चाहे फ्लिपकार्ट अकाउंट की ही बात करें। तो इस तरीके से ना आप उनको जो है या फिर कॉल करिए या ट्विटर पे उनको मैसेज करिए, फिर जाके आपको लिंक मिलेगी, वहाँ से आप बिल पेमेंट कर सकते हैं। बाकी आपकी जो pay later account block थे उनका बिल पेमेंट हुआ या फिर नहीं, फ्लिपकार्ट ने क्या रिजोल्यूशन दिया, ये भी बताइएगा कमेंट सेक्शन में। आज की वीडियो बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you.